हाय फ्रेंड, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ फिर से मेरा एक नया वीडियो पे। तो फ्रेंड, अगर आपके पास एक वोडाफोन या फिर जियो या फिर बीएसएनएल कोई भी ऑपरेटर का सिम होगा और वो सिम को आप लोग किसी दूसरे सिम पर पोर्ट करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा कि अगर आपके पास एक वोडाफोन का सिम है तो उस वोडाफोन सिम को आप दूसरे सिम में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो। जैसे कि वोडाफोन से आप लोग जियो में या फिर बीएसएनएल में या फिर एयरटेल में कैसे पोर्ट करके आ सकते हो। तो वीडियो को अंत तक देखना, अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करके जाना। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। अगर आपके पास कोई भी सिम होगा, जियो, एयरटेल, वोडा कोई भी सिम होगा, तो उस सभी को पोर्ट करने का एक ही तरीका है। आपके उस सिम से एक मैसेज टाइप करना पड़ेगा। वो मैसेज क्या होगा अभी मैं दिखाता हूँ। और वो मैसेज भेजना पड़ेगा one nine double zero, one nine double zero इसी नंबर पर वो मैसेज को भेजना पड़ेगा। जो सिम आप लोग पोर्ट करना चाहते हो उसी सिम से आपको इस मैसेज को भेजना पड़ेगा। उसके बाद ही आप लोग सिम को पोर्ट कर सकते हो। तो मेरे पास एक वोडाफोन का सिम है, उस वोडाफोन नंबर को मैं अभी जियो में पोर्ट करना चाहता हूँ। तो इसलिए अभी वोडाफोन नंबर को जियो में पोर्ट करने के लिए पहले पोर्ट मैसेज भेजना पड़ेगा। तो उसके लिए आप अपने फ़ोन पर जो नंबर को पोर्ट करना चाहते हो उस नंबर से आपको एक मैसेज भेजना पड़ेगा। इसलिए आप लोग अपने फ़ोन पर मैसेज बॉक्स में आ जाइए। आने के बाद यहाँ पर नंबर डालना पड़ेगा वन नाइन डबल ज़ीरो। तो नीचे मैसेज पर यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा कैपिटल में पी ओ आर टी port, फिर स्पेस, फिर आपका जो नंबर है उसी नंबर को यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा। फिर जिस नंबर को आप लोग पोर्ट करना चाहते हो उसी नंबर से इस मैसेज को सेंड कर दीजिए। सेंड करने के बाद कंपनी की ओर से आपको पास एक मैसेज आएगा, वहाँ पर यूपीसी कोड लिखा होगा, वो यूपीसी कोड से ही आप लोग पोर्ट कर सकते हो। तो देखिए कंपनी की ओर से, वोडाफोन कंपनी की ओर से मुझे अभी मैसेज दिया गया है यूपीसी कोड। तो यूपीसी कोड नंबर पोर्ट करने के लिए ज़रूरी है। आप लोग एक बात को ध्यान देना कि यूपीसी कोड किसी के साथ भी शेयर मत करना, क्योंकि यूपीसी कोड किसी के हाथ अगर लग गया है तो फ्रॉड करके आपके नंबर का वो सिम उठा ले सकता है। तो यूपीसी कोड को सिक्योर रखना। तो अभी जियो में पोर्ट करने के लिए वोडाफोन सिम को माई जियो ऐप में आप लोगों को लॉगिन करना पड़ेगा। आप लोग वोडाफोन नंबर से भी लॉगिन कर सकते हो। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर जो नीचे थ्री लाइन दिखा रहा है, मेनू बोल का जो ऑप्शन दिखा रहा है, यहाँ पर टैप करना। टैप करने के बाद नीचे स्क्रॉल डाउन करना। करने के बाद यहाँ पर देखिए लिखा है गेट jio sim, यहाँ पर जस्ट आप लोग टैप कर देना। टैप करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन आता है, पोर्ट टू जियो और न्यू सिम। तो आप लोग पोर्ट करना चाहते हो तो पोर्ट टू जियो पर टैप करना। टैप करके नीचे भी दो ऑप्शन आता है, एक प्रीपेड एक पोस्टपेड। अगर आप लोग प्रीपेड सिम चाहते हो तो प्रीपेड पर टैप करना। अगर आप लोग पोस्टपेड सिम चाहते हो तो पोस्टपेड पर टैप करके नीचे कंटिन्यू वाला ऑप्शन में टैप कर देना।
तो मैं प्रीपेड चाहता हूँ, इसलिए प्रीपेड सिम पर टैप करके अभी कंटिन्यू पर टैप करता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को एड्रेस फिल करना पड़ेगा। एड्रेस इसलिए फिल करना पड़ेगा क्योंकि जो जियो का एजेंट है वो आपके घर आएगा या फिर आप जिस एड्रेस यहाँ पर डालोगे उस एड्रेस पर आएगा। आने के बाद आपका जो वोडाफोन का सिम है या फिर कोई भी BSNL Airtel का सिम है, उस सिम को जियो में पोर्ट करके देगा। इसलिए आपको यहाँ पर एड्रेस फिलअप करना पड़ेगा, यहाँ पर पिन कोड डालना पड़ेगा, यहाँ पर लोकेलिटी एरिया डालना पड़ेगा, उसके बाद हाउस नंबर अगर होगा तो वो यहाँ पर डालना पड़ेगा। डालने के बाद नीचे अपडेट पर ओके करना। तो अपडेट पर क्लिक करने के बाद ऐसा इंटरफेस आता है, बुक ए डिलीवरी स्लॉट। आपको एक डिलीवरी स्लॉट बुक करना पड़ेगा जिसमें आप लोग यहाँ से डेट को सिलेक्ट कर सकते हो, कौन सा डेट में आप लोग अवेलेबल हो वो डेट यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो, उसी डेट में एजेंट आएगा। फिर यहाँ से टाइम को भी आप लोग सिलेक्ट कर सकते हो, तो कोई भी एक टाइम को सिलेक्ट कर लेना जिस टाइम पे आप अवेलेबल हो। उसके बाद कंटिन्यू पर टैप करना। यहाँ पर कंटिन्यू पर टैप करते ही आपका यहाँ पर अपडेट हो जाएगा एड्रेस और जियो का एजेंट आप लोगों के पास आएगा और आपका जो डॉक्यूमेंट्स है उस डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करेगा और एक नया जियो सिम आप लोगों को देकर जाएगा। तो वीडियो कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करना, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। मुलाकात होगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहना। धन्यवाद फ्रेंड।